Hello everyone, देखे जो आज का lecture होने वाला है, इसमें हम एलोई के बारे में कुछ बात करेंगे, right, एलोई क्या होता है, क्यों उसकी जरुरत पड़ी, उसके बाद में हम देखेंगे कि एलोई में जो phases होते हैं, कि इन phases में एलोई exist कर सकता है, जिसमें आपने देखेंगे दो phases आते हैं एक solid solution और एक inter metallic compound, ठीक, जो solid solution है, उसके बारे में मैं already पड़ा चुका हूँ, आपको याद हो तो मैंने point defect वाला जो lecture था, वो जाके देखना, वहाँ पे मैंने ये बात की थी कि जो interstitial impurity और substitutional impurity एक topic पड़ाया था, right, वो basically solid solution ही थे, ठीक है, तो इसके जो दो type होते हैं, interstitial solid solution और substitutional solid solution, वो दोनों already में cover कर चुका हूँ, आप अगर देखना चाहें, तो point defect वाला जो lecture है, महाँ जाके देख सकते हैं, ठीक, उसके बाद में अपने एक देखेंगे, बहुत जो important चीज़ है, इस lecture की hum rotary condition, ठीक है, कि hum rotary जो rule होता है, वो क्या चीज़ होता है, वो basically बताता है, उसके बारे में अपन बात करेंगे यार, ठीक, और ये सब करने के बाद में, एक question है, जो hum rotary rule से ही आया था, engineering service 2018 में आया था, तो इस question को अपन देखेंगे, क्या था, इसको अपन solve करेंगे, ठीक है, तो भया, lecture को start करते हैं, ठीक, देखते हैं, एक एक चीज, क्य क्या होता है, देखो, अगर सबसे बिले, मैं alloy के बारे में बात करूँ, ठीक, तो जरा यहां पर ध्यान दो, कि alloy क्या होता है, तो भहिया ऐसा है, सबसे बिले तो एक चीज समझो, जिसे माल लो, मैं को ship बनाना था, ठीक, तो अब यार, लोगों ने सोचा, लोगों को ship बना करोजन लग गया, जंग लग गई भाई, आयरन में, ठीक, अब लोगों ने बोला यार, अब क्या करें अपन यार, इसका क्या solution निकाले, तो एक solution ही निकल के आया, कि भहिया उस आयरन में तुम क्या add कर दो, उस आयरन में chromium add कर दो, अगर chromium add करोगे, तो भहिया उस component का जो करोजन रिजिस्टेंस से वो बढ़ जाएगा, ठीक, तो करोजन की problem खतम हो जाएगी, ठीक है, एसे ही और भी चीजे, अपने को अगर माल लो कोई material है, उसमें और भी कुछ specific properties अपने को अगर impart करना है, तो उसके लिए अपने को क्या करना पड़ेगा, कुछ certain kind of components, certain kind of materials, अ added into a metal, to impart certain properties to it, ठीक है, किसी metal में, अपने impurity items को add करेंगे, to impart certain properties in it, then it is known as alloy, right, कोई एक component metal होना चीए, ये compulsory है, ठीक है, कि metal है, उसमें तुम कोई non metal add कर रहो, या कोई दूसरा metal add कर रहो, ठीक है, वो दो या दो से ज़्यादा हो सकते हैं, वो depend, उससे कोई फरक निपड़े क्या है, कि metal, एक metal होना चीए, राइट, जैसे मैंने या iron और chromium का example बताया, ठीक है, एसे ही, जो silver होता है, ठीक, चांदी, चांदी, तो जो pure silver होता है, भाईया, उसका corrosion resistance तो बहुत high होता है, ठीक, लेकिन, वो बहुत soft होता है, ठीक है, तो क्या गिया, उसमें copper aid कर दिया, तो भाईया, उसका corrosion resistance में तो कोई chain नहीं आया, लेकिन जो उसकी strength थी, वो बढ़ गई, तो जो softness वाली problem थी, वो अपनने खतम कर ली, ठीक, तो alloy समझ में आया, क्या चीज़ थी, और क्यों इसकी जर्रत पड़ी, कुछ particular या specific properties अपने को aid करना होती है, किसी substance में, उसके लि और इसी को अपन alloy बोल देंगे, ठीक है, अच्छा भाईया, एक चीज़ हमेशा याद रखना कि जन्दली, जन्दली, जो strength of alloy होती है, वो greater होती है strength of pure metal, राइट, जैसे यह भी मैंने हाँ silver का example बताया था, ठीक है, तो pure silver की strength जो वो कम है, as compared to alloy of silver and copper, ठीक, तो यह जो formula अच्छा है, यह generally हर case में true है, ठीक है, अब अपने को पढ़ना है, alloy में क्या-क्या phases exist करते हैं, ठीक, तो उसके लिए पहले भाईया आपने को यह पता होना चीज़ी कि phase क्या चीज़ है, ठीक, तो अब अपन move करते हैं, phase देखते हैं, phase क्या चीज़े भाईया, phase जो होता है जिसे तुमने 11, 12 में या बचपन में कभी पढ़ा होगा कि solid, liquid, gaze जो होते हैं, यह phases होते हैं, राइट, वो definition तो ठीक है, लेकिन अपने को क्या करना है, कि engineering में अपन mechanical engineer है, तो थोड़ी अच्छी वाली language जो है, वो proper definition अपने को पता होना चीज़े, तो proper definition यह है, कि physically distinct, chemically homogenous and mechanically separable portion of the material is known as phase, यह से समझ नहीं आएगा, example लेते हैं, उससे तुमको यह चीज clear होगी, पूरी, जिससे माल लो, एक beaker था, उसमें water था, ठीक, और water के साथ मैं, मैंने बुला, कि माल लो, इसमें अपने sand के कुछ particle डाल दिये, ठीक है, यह क्या है, sand के particle, तो sand है, और यह उपर क्या है, water है अपना, ठीक, अब यहाँ पर भाईया, total दो phase exist करते हैं, ठीक है, solid और liquid, ठीक है, कैसे मैं बूल पा रहा हूँ, दो phase exist कर रहे हैं, देखो, physically distinct है, अरे water का structure अलग होता है, sand का structure अलग होता है, physically distinct है, हाँ भाईया है, यह हैं, chemical होमोजिनस हैं, देखो, water में, तुम इस point पे जाके composition check करो, इस point पे जाके composition check करो, चाहे इस point पे जाके composition check करो, किसी भी point पे जाके तुम composition check करो, जो उसके consistent है, hydrogen और oxygen, उनका जो amount है, वो fix है, ठीक, तो होमोजिनस हुआ, एसे ही sand में भी होगा, कि sand में किसी भी जगे जाके तुम check करो, particles का, उनका consistent same है, ठीक है, sand अपन ने homogenes ली थी, homogenes mixture लिया था, ठीक है, mechanically separable है, बिल्कुल भहिया, अरे छन्नी लगा दो या, छन्नी लगा दो water पूरा निकल आएगा, sand वहीं कि वहीं रह जाएगी, ठीक है क्या, तो दो phase exist कर रहे हैं क्या भहिया, समझ में आया, phase क्या चीज थी, physically distinct, chemically homogenes, mechanically separable portion of the material is called phase, एसा ही एक और example ले सकते हैं कि माल लो water था, water के अंदर ice थी, ठीक है, तो water और ice, ये दोनों भी दो phase exist कर रहें, वहाँ पे भी, ठीक, अच्छा अगर water और salt है, ठीक है, water था, उसके अंदर अपने salt डाला और उसको mix कर दिया, वो single phase होगा, ठीक, वह तुम देखोगे, जो नमक था, salt था, वो पूरा का पूरा घुल गया है, ठीक है, तो वो पूरा का पूरा substance जो है, वो single phase बन चुका है, ठीक है, उसको अप separate भी नहीं कर सकते हैं, make है निकली, ठीक है, phase तुमको clear है, phase क्या चीज़ थी, अब देखो phase clear हुआ, तो अब आगे possibility add करने पे, दो possibilities बनती है, कि या तो वो जो alloy बनेगा, वो solid solution होगा, या फिर वो जो बनेगा, वो intermittally compound होगा, ठीक, क्या-क्या ये चीज़े होती है, वो open up देखते हैं, देखो, ये type तुमने, मैंने पहले ही बता रखे हैं, कि substitutional solid solution और interstitial solid solution, ठीक है, ये दो होते हैं, solid solution क क्या चीज़े, solid solution ना, बस यसे समझो, जिसा माल लो water था, water में अपने sugar add की, right, तो वो एक single phase बन जाएगा ना, समझ रो, sugar या salt add किया, पूरा घुल जाएगा, उसमें completely miscible है, completely उसमें घुल गया, ठीक, वो एक single phase बन गया, एसे के एसे ही solids में भी exist होता है, solid में भी, माल लो एक solid particle था, solid के atoms थे, उसके बीच में अपने दूसरा solid डाला, दूसरा material या दूसरा impurity डाला, ठीक, या मैं इसा बोल दूँ कि एक solvent था, solvent के अंदर मैंने solute डाला, ठीक, दोनों solid है, तो जो solute होगा, वो uniformly distribute हो जाएगा, ठीक, उस solvent के अंदर, और उसको अपन क्या बोल दें अब इसके दो types होते हैं, substitutional solid solution और interstitial solid solution, यह basically substitutional impurity और interstitial impurity ही है, मैंने discuss कर रखा है, जो point defect वाला lecture है, वहाँ पे जाके देखना, अगर मैं छोटा सा तुमको बताना चाहूँ, तो बस इसा होता है, कि जैसे माल लो, यह एक atom था, अब जो substitutional solid solution है न, उसमें क्या होगा, कि जो एक दूसरा atom आएगा, वो atom, जो अपना initial वाला solvent था, solvent को substitute कर देगा, solvent मतलब जो major concentration में है, solute मतलब जो minor concentration में, ठीक, यह था substitutional solid solution, अगर तुमको समझना हो, कि interstitial क्या चीज़ है, तो interstitial में इसा होगा, कि भहिया, जो अपना solute था, वो solute तो है, ठीक, अब solute के atoms के बीच में, जो interstitial side है, या void है, उन void में, कोई नया atom आके, यहाँ पर घुच जाएगा, impurity घुच जाएगी, ठीक, उसको अपन बोलेंगे, interstitial solid solution, राइट, तो यह मैंने थोड़ा सा, बता भी दिया, ठीक है, detail में देखना हो, तो मैंने discuss कर रखा है, वो lecture म जाके देखना, अब अब अपन, solid solution की properties की बात करते हैं, भईया, क्या होता है, और साथ-साथ में intermetallic compound भी देख रहे हैं, ठीक है, दो possibilities थी, एक था, कि solid solution बना, दूसरा था, कि भईया, alloy जो यह वो दूसरा phase exist कर सकता है, intermetallic compound, या उसको simply intermetallics भी बोलते हैं, ठीक है, क्या लिखा है, देखो, solid solution है, crystal structure, same as either of its individual constituent, बहुत important point है भईया, यहां से बहुत important point निकल जाएगा, जो solid solution बनेगा, मतलब जो एक solvent था, ठीक, उसमें तुमने solute डाला, ठीक है, तो अब जो तुमको product मिला, या जो alloy मिला, वो alloy में, जो उसका crystal structure है, crystal structure में chain नहीं हो है, crystal structure जो है, या तो solute के जिसा होगा, या solvent के जिसा होगा, राइट, वो ही point यहां पर लिखा है, कि solid solution है, crystal structure same as either of its individual constituent, ठीक, individual constituent मतलब यहां पर मैं solute और solvent की बात कर रहा हूँ, राइट, और मुझे एक बात बताओ ना यार, अगर भईया crystal structure same है, product का, तो क्या मैं बोल सकता हूँ, कि जो product होगा, जो product होगा, उसकी properties भी same होगी, as that of, जो individual उसके constituent है, उनके जैसी, अरे यार, properties केसे change होती है, अपने पूरा crystalography पढ़ा है, अरे FCC जो था, वो अगर BCC बन गया, तो भईया, FCC जो generally soft and ductile होते हैं, वो अगर BCC बन गया तो भईया, वो hard orbital ना हो जाएंगे, समझ रहो, तो अगर crystal structure chain नहीं हो रहा है, तो क्या मैं यह बात बोल सकता हूँ, कि product की जो properties होगी, product reflects the properties of its constituent, अरे समझ में आया की नहीं आया, ठीक है, यहां तक की बात, ओके भईया, इसका ठीक उल्टा होगा, inter metallic compounds में, inter metallic compounds में क्या लि crystal structure, different from either of its constituent, ठीक है, मतलब भईया, तुमने माल लो solute था, solute में तुमने solvent aid किया, तो जो product तुमको मिला, वो product का crystal structure, ना तो solute के जैसा है, ना ही solvent के जैसा है, वो कुछ और ही बन गया, ठीक, उस case में, उस case में, अपन बूलेंगे कि अपने को क्या मिला है, inter metallic compound मिला है, और अगर मुझे एक बात बताओ, crystal structure change हो चुका है, तो क्या मैं बोल सकता हूँ कि properties भी change हो जाएगी, अरे समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है, अरे भहिया, अगर crystal structure change हो गया, तो अपन ये point बोल सकते ना, कि जो product होगा, product does not reflect the properties of its constituent, जो product या alloy तुमको अभी मिला है, उसकी जो properties होगी, वो उसके individual जो थे, solute और solvent उनसे different होगी, right, एक point और था, इधर, अपना, solid solution में, कि variation in composition is possible, ठीक है, composition में, variation possible है, इसका मतलब ये, मैं example से समझाता हूँ, अगर माल लो, मैं तुमको, substitutional solid solution का example दूँ, तो भाईया, copper nickel एक famous होता है, ठीक है, जिसके बारे मैं अपन detail में आगे बात करेंगे, जब face diagram पढ़ेंगे, तो copper nickel solid solution जो होता है, वो होता है, substitutional solid solution, एक होता है, iron carbon solid solution, ये होता है, interstitial solid solution, right, अब भाईया, इसमें हैसा है, जिसे माल लो, iron carbon से समझाता carbon aid करते गए, तो carbon 0% से तुमने बढ़ाया, 0.5%, 1%, 1.5%, 2%, समझ रहे हो, सारे ही cases में, वो अभी भी, अभी भी क्या है, वो अभी भी solid solution ही है, ठीक, मतलब तुमने composition change किया, carbon का composition change करते जा रहे हो तुम, लेकिन फिर भी वो, अभी भी solid solution ही है, interstitial solid solution है, in case of iron carbon, जबकि, अगर मैं बात करूं, inter metallic compound की, तो भी या, inter metallic compound में, जो composition होता है, वो fix होगा, ठीक है, एक example बताता हूँ, iron carbide, Fe3C, ठीक है, इसको बोलते है, iron carbide या cementite, detail में अपन डिसकस करेंगे, जब iron carbon diagram आएगा, महाँपे, detail में इस पर बात होगी, इसमें भी या carbon का composition fix है, कि 6.67% carbon जब तुम डालते हो iron में, तो भी या, वो inter metallic compound बना लेता है, जिसको तुम क्या बोलते हो, जिसको तुम क्या बोलते हो, cementite बोलते हो, या iron carbide बोलते हो, या Fe3C, समझ में आया क्या, मतलब fixed composition है भी या, तुम अगर 6.67 से कम जाते हो, तो कुछ और बन जाएगा, वो inter metallic compound नहीं रेने वाला, समझ में आया क्या, तो ये point clear है, कि have fixed composition वाली बात, ठीक है, अच्छा एक और point था, कि जो inter metallic compounds होते हैं, उनके बारे में एक point याद रखना, ये जंदली, जंदली क्या होते हैं, hard और bitter होते हैं, और इनकी strength ज्यादा होती है, ठीक है, तो cementite भी क्या है, hard और bitter है, extent बहुत high है इसकी, ठीक है, in general, और यहाँ पर जो solid solution थे, उसमें एक point ये था, कि variation in composition is possible, इसलिए क्या मैं ये बोल सकता हूँ, कि जो solid solutions होंगे, वो series of, मतलब अगर माल लो कोई component है, वो solid solution बना रहा है, ठीक, तो उसमें तुमको एक series of solid solution मिलेंगे, जा रहे हो, और तुमको अभी भी solid solution मिलते जा रहे है, ठीक है, जैसे carbon जो था, 0%, 8 करना मैंने चालू क्या iron के अंदर, ठीक, 0.5%, 0.6%, 1%, 1.5%, 2% and so on, ठीक, सब में, वो series of solid solution दे रहा है क्या, सभी cases में, वो solid solution जैसा ही exist कर रहा है क्या, तो अपन बोल सकते हैं कि ये जो होग यहाँ पर series of solid solutions मिलेगी, ठीक, बोलो यहाँ तक कि ये बात clear है, अब देखो यहाँ आपन ने ये सब पढ़ लिया, ठीक, phases भी देख लिये, अब next point क्या आता है, कि next point discuss करना है अपने को बहुत important point आ रहा है, hum row 3 row, ठीक है, बहुत important चीज है, अभी तक जो भी मैंने बताया ह इसको समझने के लिए, ठीक, तो ध्यान से देखो, hum row 3 conditions क्या है, या hum row 3 rule क्या है, ठीक है, पहले तो एक चीज़ देखो, अपन ये बताता है कि कौन सा component, कौन सा जो solution बनेगा, वो complete solid solubility देगा, ठीक, intermittally compound अपने पढ़ा था, अब उसको भूल जाओ, ठीक है, अब अपन solid solution पे अपना focus कर रहे है, उसमें भी एक point आ रहा है, complete solid solubility, अब ये क्या नया word आया भाया, solid solubility, देखो, वेसे तो मैंने ये चीज़ discuss कर रखी है, उस lecture में, फिर भी मैं थोड़ा सा और बता देता water के अंदर, ठीक, एक बीकर में water था, ठीक, तुमने इसमें sugar add करना चालूगी, ठीक है, sugar तुम इसमें add कर रहे हो, और उसको घोल रहे हो, घोल रहे है, घोल रहे है, sugar तुम add करते जा रहे हो, घोल रहे है, एक time ऐसा आया भाया, कि sugar रो दी, वो बोले कि अब मेरी limit हो गई अब मैं नहीं गुलने वाली ठीक उस case में तुम देखोगे कि जो वो case होता है न वो case यह हो जाएगा कि फिर तुम further जो भी sugar डालोगे वो यहां base में जाके सिर्फ बेट जाएगी खटी हो जाएगी तुम गोलते रहो नहीं गोलने वाली ठीक उस case में अपन बोलेंगे कि वो जो liquid था वो जो water और sugar का mixture था तो जो sugar का जो वो component था जो composition था जो तुमने उत्ते particular amount of water में डाला वो उसकी solubility limit थी ठीक कि उस limit के बाद sugar ने घुलने से मना कर दिया समझ में आया एसे ही भईया एसे ही भईया यहाँ पे यह जो solid solubility है वो भी यही चीज होती है अब complete solid solubility जो है वो क्या चीजे वो समझो वो यह है कि जैसे माल लो यह अपना पेले तो एक चीज याद रखो कि जो substitutional solid solutions होते हैं वो ही complete solid solubility देते हैं ठीक इंटरिस्टिशल नहीं देते हैं ठीक है अब एसा था कि यह माल लो यह कोई solute के atom थे इसमें माल लो अभी अपन substitutional solid solution की बात कर रहे हैं तो यह कोई नया atom आया solute आया aid हुआ है यहाँ ठीक अब अपन क्या कर रहे हैं इस solute का amount बढ़ाते जा रहे तो भईया वो solute जो है वो दूसरे atoms को substitute कर करते जा रहा है करते जा रहा है करते जा रहा है करते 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 उसने सारे के सारे ही solute solvent atoms को substitute कर दिया राइट यह था जो अभी मैंने यह example दिखाया है इसको अपन बोलेंगे कि complete solid solubility का example है कि पहले initial time पे माल लो तुमारे पास में A था ठीक वो A final time पे उस A में तुमने B aid किया A जो वो मालो solvent था उसमें तुमने B aid किया और B का amount बढ़ाते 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 finally तुमारे पास में जो end बचा end time पे जो component बचा वो से B बचा सारे के सारे जो A atoms थे वो सब replace हो गए ठीक है जो copper nickel solid solution है वो इसी टाइप की solubility show करता है ठीक कि copper होता है उसमें तुम nickel aid करना चालू किया उसने copper को substitute किया करते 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 end में 100% nickel हो जाएगा और 0% copper बचेगा ठीक तो complete solid solubility clear है अब अब आते हूम root 3 conditions पे हूम root 3 conditions क्या होती देखो दो चीजे थी एक तो था for substitutional solid solution और एक interstitial के लिए भी बात होगी वो बात अब भी बात में करेंगे पहले देखते है substitutional solid solution के लिए क्या condition हूम root 3 की सबसे पहला point यह आता है तुम इस diagram को देखो इसको देखके तुमको क्या लग रहा है कि माल लो यह a के items थे ठीक initial time पे ठीक और माल लो कोई दूसरा अपन बोलने की b atom यहाँ पे आके replace करना चाता है ठीक तो तुमको क्या feeling आती है क्यार वो b का size इतना बड़ा होना चीए या फिर b का size इतना छोटा होना चीए या फिर तुमको यह feeling आ रही है कि यार वो substitute कर रहा है तो substitute कर रहा है तो जो size है वो approximately same ही होना चीए समझ रहो न third feeling ही आ रही है न अपने को वो ही point तो लिखा है यार कि crystal structure of both solute and solvent आगे की line नहीं लिखे है तो वो अपन अब लिख लेते हैं must be must be क्या आएगा भाईया और क्या आएगा भाईया same solute और solvent का जो crystal structure है वो क्या होना चीए भाईया same होना चीए ठीक FCC है तो FCC ही रहेगा ठीक sorry मैं जो वो size बता रहा था size वो ये वाला point था जिसको मैंने crystal structure में mix कर दिया अपन यहाँ पे पेले ये point देख लेते है size factor की देखो जो third feeling तुमको आई थी third feeling ने क्या बोला कि भाईया जो size होना चीए वो approximately same होना चीए क्या वो ही point यहाँ पे लिखा है atomic size factor देखो difference in atomic radii between solute and solvent must be क्या होना चीए must be less than equal to 15% ठीक जो solid जो solute और solvent के atom से उनकी atomic radii में जो difference है वो बहुत ज़्यादा नहीं होना चीए 15% से कम होना चीए approximate ठीक तभी size जो है तभी वो solute atom substitute कर पाएंगे solvent atom को समझ में आया अगर माल लो अगर माल लो एसा case होता कि भीया जो तुम substitute कर रहे हो ठीक माल लो ये एक atom था जो substitute कर रहा है माल लो उसका size बहुत ज़्यादा है ठीक या बहुत कम है कुछ भी case हो सकता है तो उस case में यार तुमको दिख रहा है न अगर बहुत ज़्यादा वाल आएगा तो भीया वो ये आईट साइट के जो atoms है इनको भगाएगा इदर उदर बोलो यार भगाएगा तो यार क्रिस्टल structure चेंज नहीं हो जाएगा अरे क्रिस्टल structure चेंज नहीं हो जाएगा क्या FCC तो माल लो BCC था वो BCC अब BCC रहा ही नहीं कुछ और ही बन गया क्रिस्टल structure ही चेंज हो गया तो अपन क्या ये बात बोल सकते हैं कि otherwise latest distortion will occur latest distortion means अरे आइट साइट के जो items होंगे उनमें strain field create होगी उनको भगाएगा ये नया वाला item ठीक और अगर latest distortion होगा तो अपन बोल सकते हैं इससे crystal structure क्या हो जाएगा और क्या हो जाएगा crystal structure change हो जाएगा ठीक है वो जो first property थी वो मैंने पहले ही बता दिया था कि crystal structure of both solute and solvent much भी same crystal structure दोनों का same होना चीव भईया अगर माल लो solute atom जो थे उनका crystal structure FCC है तो जो solvent atom तुम डालोगे उनका crystal structure भी क्या होना चीए FCC होना चीए तभी वो substitute कर पाएंगे ठीक तो जो यह अपना atomic size factor वाला जो point है यह basically इस crystal structure वाले point से ही related है ठीक उसी को यह denote कर रहा है कि भईया अगर size में कम difference होगा तभी तो वो same crystal structure बनाएगा और अगर size में बहुत ज़्यादा difference है तो crystal structure ही change हो जाएगा ठीक थर्ड पापर्टी देखते हैं थर्ड पॉइंट आता है electronegativity भईया जो solute और solvent के जो atoms है न ठीक उनकी जो electronegativity है वो approximately same होना चीए यह मैं बोल दू comparable होना चीए ठीक comparable बोले तो आसपास ही होना चीए ठीक अगर माल लो किसी एक की electronegativity ज़्यादा है दूसरे की electronegativity कम है तो भईया क्या होगा solid solution बनेगा ही नी उस case में वो intermetallic compound फॉर्म हो जाएगा ठीक क्या फॉर्म हो जाएगा intermetallic compound तो ये चीज भी आद रोको कि electronegativity भी क्या होना चीए same होना चीए या comparable होना चीए ठीक है फॉर्थ rule आता है फॉर्थ rule बोलता है कि valency of both solute and solvent मज़ भी same या मैं वही बोल दू comparable ठीक आसपास ही होना ची valency में भी ज़्यादा difference नहीं होना चीए ये बात ध्यान रखना ठीक तो अभी तक अपने चार rule पड़े भाईया पहला rule था सबसे important crystal structure solute or solvent item का crystal structure same होना चीए दूसरा point अपने पड़ा कि जो size का difference है वो 15% से कम होना चीए approximately third point अपने पड़ा electronegativity same होना चीए या comparable होना चीए valency same होना चीए या comparable होना चीए right देखो एक बहुत important note William D. Callister जो book है grant material science का वहाँ से मैंने एक point लिया है ये valency वाला जो point है ना उसी के साथ में उसमें एक point और लिखा हुआ है इसमें EAC 2018 में question भी आया था उसको भी अपन करेंगे वो point ये बोलता है कि देखो valency तो पहली बात तो उसने बोली कि valency same होना चीए ठीक या comparable होना चीए बट अगर मालो valency same नहीं है तो उसने ये बात बोली कि कौन सा solution ज़्यादा stable होगा more stable solution क्या होगा उसके ओपर उसने comment क्या है के लिश्टर में ये line लिखे हुई है वो line क्या है ये नीचे लिखी है उसको अपन पढ़ेंगे पहले जो अपने मैंने own खुद के words में जो लिखा है वो चीश समझो वो point ये बोलता है कि अगर solute की more valency हो और solvent की less valency हो ठीक तो जो solution बनेगा वो ज़्यादा stable होगा एस compare to इसका vice versa इसका vice versa मतलब solute की less valency और solvent की more valency ठीक इसका example देखो zinc in copper जो होगा मतलब copper था solvent उसके अंदर तुमने zinc डाला copper की valency लिखर की है प्लस 1 है zinc जो तुम डाल दो solute उसकी valency है प्लस 2 ठीक तो solute की valency ज़्यादा solvent की valency कम ये जो solution है ये more stable है एस compare to copper in zinc ठीक एस compare to copper in zinc मतलब copper मतलब less valency बाला zinc मतलब ज़्यादा valency बाला ठीक है तो क्या ये point तुमको clear है WD के list में अब जो line लिखी थी वो पढ़ो a metal will have more tendency to dissolve another metal of higher valency ठीक then one of lower valency एक metal है उसमें ये tendency होगी कि वो अपने अंदर ज़्यादा valency वाले atom को dissolve करे rather than dissolving another material या another atom which is less valency ठीक है तो ये solute और solvent की term में जो मैंने लिखा है क्या ये point clear है ठीक है अब देखो भईया इसका जो complete solid solubility थी उसका एक example जो था copper nickel solid solution है राइट अगर तुम compare करना चाओ ये data जो याद रखने की जरुरत नहीं है भईया ठीक वो सिप interest के लिए तुमको बताया है कि तुम compare कर सकते है उसमें 4 condition satisfy हो रही है जो hum root 3 बोला था ठीक radius अगर तुम देखो तो copper का 0.128 nanometer है nickel का 0.125 nanometer है तुम इनका difference लेके percentage निकालोगे इनका जो size में difference है वो approximately 15% से कम आ रहा है ठीक है ऐसा कुछ करोगे न radius of copper minus radius of nickel divided by radius of copper ठीक उसका तुम percentage वगेरा निकालते रहे न वो 15% से कम ही आने वाला है ठीक है भईया crystal structure की बात करें भईया दोनों ही face centered QB की structure है भईया ठीक electronegativity इसकी 1.9 है इसकी 1.8 है ठीक valency copper की plus 1 nickel की plus 2 almost comparable है same order की ठीक है तो hum root 3 की जो conditions थी वो तुमको clear है क्या अब देखो अगर ये conditions clear है तो भईया अपन चलते हैं सीधे question की तरफ ठीक है question ये था उसमें उसने ये बोला है 2018 में आया था भईया उसमें बोला है consider the following statement regarding the solid solution of metals पहला दे रखा है the solubility of metallic solid is limited by size factor correct है गया बिलकुल correct है है जो metallic solids होंगे उनमें उनकी जो solubility है क्या वो size factor से limited है अरे हा ना यार भईया अभी पहला पहला rule क्या था हिउम रूथरी का क्या था भईया पहला rule दूसरा rule था atomic size factor था ना कि भईया जो उन दोनों के sizes का difference है वो 15% से कम होना चीए अरे था गी नहीं था यार वो ही point तो यहाँ पर लिख रखा है ठीक है कि solubility of metallic solid is primarily limited by size factor correct है second point a metal with high valency can dissolve large amount of metal of lower valency अरे गलत भईया गलत हो गया यह वाला अरे अभी तो अपन ने बात की अभी तो अपन ने बात की कहां गया कहां गया यह रहा solute की more valency हो और solvent की less valency हो तो भईया जो solution होगा ज्यादा stable होगा ठीक समझ में आया जबकि यहां उल्टा लिखा है यहां उल्टा लिखा है यह बोल रहा है a metal with high valency मतलब जो solvent है उसकी high valency है अब उसमें तुम जो dissolve कर रहे हो वो lower valency वाला dissolve कर रहे हो ठीक बोलो यह चीज़ clear है क्या उसके बाद में third point लिखा है a metal with same latest crystal structure can form a series of solid solution यह point भी मैंने बताया था अरे यह point भी discuss हुआ था वो अपनने देखा था कि जो solid solutions होते हैं solid solution के अंदर यह था ना last point एक minute दिखाने दो गई है यह रहा solid solution के अंदर variation in composition possible है ठीक है composition में variation possible है ठीक मतलब जो तुमारा product बन रहा है product का crystal structure अगर same है तो भाईया composition तुम vary करते जाओ एक series of solid solution तुमको मिल रहा है तो जो third point था यह भी correct है क्या बोल दो अगर first और third correct है तो बस भाईया हो गया अपना answer जो फाइनली C आ चुका है ठीक है basically यह जो fourth वाला है ना इसको तुम ऐसे भी जा सकते थे कि अगर मान लोग इसी को third वाला नहीं भी पता है तब भी वो अंदाजा लगा सकता है fourth point लिखा है the limit of solid solubility is indicated by a face boundary which is called liquidus भाईया यह point जो ना जब अपन face diagram पढ़ेंगे वहाँ पे मैं discuss करूँगा liquidus नहीं होता है solvers करके एक line होती है उससे denote किया जाता है ठीक इस boundary को face boundary को वो बात आगे होगी ठीक है तो अगर किसी ने पढ़ रखा है तो ये तो famous point है तो उसको ये पता होगा कि fourth गलत है तो भाईया fourth वाला गलत मतलब एक तो हड़ गया भी भी हड़ गया उसके बाद में जो second वाला था second वाला भी गलत हो गया actually मैं देखो यहाँ पे भी ऐसा है कि थोड़ा सा जोले भी है यहाँ पे लिखा है कि a metal with high valency can dissolve large amount of metal of lower valency तो देखो can लिखा है तो कर तो सकता है ठीक है बड़ वो ज़्यादा stable नहीं होगा ठीक है और क्योंकि जो third वाला point है और जो first वाला point है वो बहुत ज़्यादा correct है high valency dissolve large amount of metal of lower valency with low stability ठीक है या मैं ऐसा बुल दू कि अगर ऐसा कोई solution अगर तुम बनाओगे तो उसकी stability ज़्यादा नहीं होगी stability उसकी कम होगी ठीक है ज़्यादा ताइन तक वो stable नहीं रहेगा ठीक ये question था जो 2018 में आये था एक point और था कि interstitial solid solution जो थे उनके लिए भी hum row 3 ने कुछ rule दिया था उसमें जो है वो सिप ये point था देखो यहाँ पे ये रहा interstitial के लिए ये ये सा था interstitial मतलब वो कि जैसे माल लो ये solvent था और solvent के बीच में यहाँ पे जो interstitial voids है उन voids में impurity आ गई ठीक iron carbon जो होता है न वो इसी type का solid solution बनाता है carbon जो है वो iron के अंदर as a impurity रहती है ठीक interstitial impurity रहती है तो भईया इसके लिए ये सा था पहला जो rule था वो ये था कि जो solute atoms का जो size होगा या radius होगा वो less than होगा 59% of radius of solvent atom ठीक तुम इसके किसमें करके देख लेना जो iron का atomic radius है जो size है ठीक वो देखना और जो carbon का size है atomic radius है वो देखना तो जो carbon का atomic radius है वो इसके 59% से iron के 59% से कम होगा ठीक है तो ये था पहला rule दूसरा था कि valency और electro negativity यहाँ पे भी यहाँ पे भी क्या होना ची भाईया अरे same होना ची है या comparable होना ची ठीक ये थी interstitial solid solution के लिए ह्यूम रूथरी की condition तो I hope that अभी तक जो भी आपको पढ़ाया ये जो concept था ये आपको clear हुआ होगा और ये जो notes है न notes जो है वो मैंने telegram group में डाल दिया है तो आप महाँ पे जाके download कर सकते है telegram group की जो link है वो भी या description box में भी मिल जाएगी comment box में भी आपको मिल जाएगी और lecture आपको अच्छा लगाओ तो share कर देना अपने दोस्तों के साथ में बागी मिलते नेक्स लिक्चर में तब तक के लिए बाई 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 टेक क्यार फूश रहो मस रहो